फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर generator करंट नहीं दे रहा तो उसको हम charge किस तरह से करते हैं, चाहे छोटा generator हो या बड़ा generator हो, उसको charge किस तरह से करेंगे और चार्जिंग करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है, ये सेव होता है या सेव नहीं होता है। फ्रेंड, कैसे आप लोग, मैं हूं आपका दोस्त मेरा और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube Channel. तो फ्रेंड्स, पहले मैं यहाँ पर आपको बता दूँ कि अगर आपका generator करंट नहीं दे रहा तो उससे रिलेटेड मैंने पाँच छः वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या उसके लिए मैंने एक अलग से प्ले बना रखी है कि generator करंट नहीं दे रहा है तो क्या क्या प्रॉब्लम होती है, सबके लिए अलग अलग वीडियो बना रखी है, हर प्रॉब्लम के बारे में आप वहां जाकर देख सकते हैं प्लेलिस्ट में चैनल की। तो फ्रेंड्स, पहले हम यहां पर बात करते हैं कि अगर generator करंट नहीं देता तो उसके कई सारे रीजन होते हैं। या तो आपके डायोड ख़राब हो सकते हैं करंट वाले, या आपके लोड वाले डायोड प्लेट ख़राब हो सकते हैं, या स्लिप रिंग जल जाती है, या बाइंडिंग जल जाती है, या और भी कई सारी प्रॉब्लम होती है, उस वजह से generator करंट नहीं देता। लेकिन आपका सब कुछ ठीक है, आर्मेचर भी ठीक है, उसकी फील्डें भी ठीक है, फील्ड बाइंडिंग भी ठीक है और उसकी स्लिप रिंग भी ठीक है, कार्बन होल्डर भी ठीक है, डायोड्स भी आपने नए चेंज कर दिए, उसके बाद भी आपका generator करंट नहीं दे रहा, तो उसके दो रीजन हो सकते हैं। पहला रीजन क्या होता है कि हमने अल्टरनेटर की बाइंडिंग की होती है तब ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम अल्टरनेटर को रिपेयर करने के बाद उसके ऊपर बार्निश कर देते हैं, उसके बाद जब हम अल्टरनेटर फिट करते हैं और स्टार्ट करते हैं तब भी करंट नहीं देता है। तो कभी-कभी ऐसा भी होता है कि बार्निश करने के बाद भी करंट नहीं देता है generator, तो उस कंडीशन में भी हमें 12 वोल्ट डीसी सप्लाई से उसको charge करना पड़ जाता है। और दूसरा रीज़न ये होता है कि generator काफ़ी टाइम से खड़ा हुआ होता है, यानी आपने उसको एक डेढ़ महीना पहले यूज़ किया था, यानी आपका generator काफ़ी टाइम से खड़ा है, आपने उसको चलाया ही नहीं है, उसको यूज़ ही नहीं किया है, तब ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है। या फिर बरसात का मौसम होता तब ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है, जिस वजह से अल्टरनेटर की फील्डों के अंदर मॉइस्चर आ जाता है, यानी सीलन आ जाती है, तो उस वजह से भी अल्टरनेटर करंट नहीं देता है। तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करते हैं, प्राइमरी फील्ड एक मोटी फील्ड होती है और एक पतली फील्ड होती है आगरा मेड generator में या छोटे वाले जनरेटरों में। लेकिन जो साइलेंट generator होते हैं उसके अंदर फील्डों के दो ही तार आते हैं, जो सेकेंडरी फील्ड होती हैं वो अंदर ही एक्साइटर से उसका मैग्नेट अंदर ही होता है और वो मैग्नेट के थ्रू प्राइमरी फील्डों के थ्रू उसका करंट आता है। तो एबीआर वाले में या साइलेंट वाले generator में हमें फील्डों के दो ही तार दिखाई देते हैं, लेकिन जो आगरा मेट होते हैं, हैंडल वाले होते हैं, उसमें प्राइमरी और सेकेंडरी फील्डें अलग होती हैं। तो प्राइमरी फील्डों के तार कहाँ पर आते हैं, जहाँ पर वो ऊपर चार डायोड्स लगते हैं वहाँ पर प्राइमरी फील्डों के दो तार आते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर generator के अंदर सब कुछ ठीक है तो हम क्या करेंगे, फील्डों के अंदर, प्राइमरी फील्डों के अंदर 12 वोल्ट डीसी सप्लाई देते हैं। अब 12 वोल्ट सप्लाई हमें कहाँ मिलेगी, जो हमारे घरों में यूज़ होने वाली बैटरी होती है नॉर्मल, या ट्रैक्टर की बैटरी होती है या कार की बैटरी होती है, वो 12 वोल्ट की बैटरी होती है। तो उस बैटरी के दोनों वायर यानी प्लस और माइनस हमें कहाँ पर लगाने होंगे, फील्डों पे, प्राइमरी फील्डों पे, यानी फील्डों के दोनों वायर हमें बैटरी के दोनों टर्मिनल पे लगा देंगे। अब किस तरह से लगाएंगे, सबसे पहले क्या करेंगे, पहले एक वायर फील्ड का एक वायर बैटरी के एक माइनस वाले टर्मिनल पे लगा देंगे या प्लस पे भी लगा सकते हैं, एक वायर परमानेंट लगा देंगे। उसके बाद हम generator को स्टार्ट करेंगे। जैसे ही हमारा generator स्टार्ट हो जाएगा और जो आउटपुट वाले तार हैं generator के, वहाँ पर हम टेस्टिंग लैंप लगा देंगे या कोई और चीज़ लगा देंगे टेस्ट करने के लिए। उसके बाद जब generator स्टार्ट हो जाएगा तो बैटरी के ऊपर फील्ड का दूसरा वायर भी लगा देंगे। तो जैसे ही अल्टरनेटर के अंदर 12 वोल्ट डीसी सप्लाई पहुंचेगी तो अल्टरनेटर से आउटपुट 220 वोल्ट आना चालू हो जाएगी। स्टार्टिंग में कभी-कभी ऐसा होता है कि आधा मिनट या एक मिनट के बाद सप्लाई आती है, लेकिन सप्लाई आ जाती है 95% सप्लाई इस तरह से आ जाती है अगर आपका सब कुछ बिल्कुल ओके है generator के अंदर। तो 12 वोल्ट डीसी सप्लाई हम कहाँ देते हैं, फील्डों में, प्राइमरी फील्डों में हम 12 वोल्ट डीसी सप्लाई दे देते हैं। तो फ्रेंड इस तरह से हम generator की फील्डों को charge करते हैं, लेकिन इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। इसको आप 4-5 घंटे 10-15 घंटे कंटिन्यू चला सकते हैं, इस कंडीशन में कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि इसको charge करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है, इसके अंदर क्या मैकेनिज्म, क्या सिस्टम काम करता है, तो उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बना रखी है, चैनल पेज पे मिल जाएगी, ये वीडियो के एंड में मिल जाएगी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको इसी तरह की वीडियो देखने को मिलती रहे। अगर आप मुझसे किसी प्रॉब्लम के बारे में डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो मेरे सभी सोशल मीडिया अकाउंट्स के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। Telegram पे मुझे आप direct call, voice, SMS, photo share कर सकते हैं।